नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की और्थोकोट टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, और्थोकोट टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और और्थोकोट टैबलेट की वज़़ से क्या साइड और यहां भी डिसकस करेंगे की और्थोकोट टैबलेट की वज़़ से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है, और्थोकोट टैबलेट के अंदर 100 कंपोजिशन दिफलाजा को रत होता है, और्थोकोट टैबलेट एक MG, 6 MG, 12 MG, 18 MG वचौबीस MG की स्ट्रेंध और्थोकोट टैबलेट एक स्टेरोइड दवा है। और्थोकोट टैबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर, नजला होने पर, एलर्जी होने पर, औस्टियो आर्थराइटिस होने पर, रूमेटोड अर्थराइटिस होने पर, लूपस होने पर, मल्टिपल स्क्लेरोसिस होने पर और कैंसर के इलाज में और्थोकोट टैबलेट का उप्योग किया जाता है इसके अलावा बहुत प्रकार के त्वचा रोगों में जैसे डर्मेटाइटिस होने पर एक्जिमा होने पर सोराइसिस होने पर त्वचा पर कोई एलर्जी होने पर और त्वचा पर खुजरी होन पर आधी कंडिशन्स में भी और्थोकोट टैबलेट का उप्योग किया जाता है और्गन ट्रांस्प्लांट के बाद भी डॉक्तर और्थोकोट टैबलेट को लेनी की सलाह दे सकते हैं हमारे शरीर में और्गन ट्रांस्प्लांट जैसे लिवर या किड्नी ट्रांस्प्लांट के बाद इस बात की संभावना बहुत ज्यादा होती है, कि हमारा शरीर ट्रांस्प्लांट किये गए ओर्गन को रिजेक्ट कर दे, इसलिए ओर्गन रिजेक्शन से बचने के लिए डॉक्टर इम्यूनोसप्रेसिव दवाओं के साथ और्थोकोट टैबलेट को भी लेने की सल दे सकता है, और्थोकोट टैबलेट शरीर के इम्यून सिस्टम को कमजोर करती है, जिसकी वज़ा से हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम ट्रांस्प्लांट किये गए ओर्गन को रिजेक्ट नहीं कर पाता है, और ट्रांस्प्लांट किया गया नया ओर्गन आसानी से काम कर पा दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि और्थोकोट टैबलेट की वज़़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। अगर आप और्थोकोट टैबलेट का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा डोज में करते हैं, तो और्थोकोट टैबलेट की वज़़से साइड इफेक्स होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। अगर आपका डोक्तर आपको और्थोकोट टैबलेट को केवल एक या दो सप्ताह के लिए और्थोकोट टैबलेट को लेने की सलाह देता है, तो साइड इफेक्स होने का जोखिम भी कम ही होता है। और्थोकोट टैबलेट की वज़े से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्ध होना, पेट में बेचैनी होना, घबराहट होना और स्वभाव चजचड़ा हो सकता है, वर डिप्रेशन भी हो सकता है. इसके अलावा और्थोकोट टैबलेट की वजह से चक्कर आना, शरीर में ठकान होना, भूग का बढ़ना, वजन का बढ़ना वनींद ना आने की समस्या भी हो सकती है कुछ व्यक्तियों में और्थोकोट टैबलेट की वजह से हाथों व पैरों में सूजन भी हो सकती है और मासपेशियों में दर्ध हो सकता है। लंबे समय तक और्थोकोट टैबलेट को लेने से शरीर की इम्म्यूनिटी कमजोर हो सकती है। से ब्लड शुगर लेवर अधिक हो सकता है। और डाइबिटीज होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। और्थोकोट टैबलेट की वज़ज़ से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है। और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है। समय तक और्थोकोट टैबलेट का सेवन करने से शरीर की तवचा पतली हो सकती है। और तवचा पतली होने की वज़ज़ से तवचा में दरारे पड़ सकती है। और्थोकोट टैबलेट की वज़ज़ से ब्लड प्रेशर अधिक हो सकता है। और शरीर में सोडियम का लेवल अधिक हो सकता है और पोटैशियम का लेवल कम हो सकता है और्थोकोट टैबलेट की वज़ा से गर्दन, चेहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से फैट का जमाव हो सकता है जिसकी वज़ा से चेहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकत और्थोकोर्ट टैबलेट को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीनी या कम हो सकती है और्थो कोट टैबलेट की वज़ा से शरीर पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे कि और्थोकोट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। TB होने पर, Diabetes होने पर, Viral या Fungal Infection होने पर, Thyroid की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, Kidney या Liver की कोई गंभीर बीमारी होने पर, Osteoporosis होने पर और Myasthenia Gravis होने पर आधी कंडीशन्स में और्थोकोट टैबलेट को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना और्थोकोट टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए और्थोकोट टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित्वर रेक्मेंडेड नहीं है। अब हम डिसकस करेंगे कि और्थोकोट टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। orthocoat tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है orthocoat tablet की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलद-अलग हो सकती है इसलिए डॉक्टर की सला के बिना और्थोकोट टैबलेट को लेना शुरू नहीं करना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि और्थोकोट टैबलेट की वज़े से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है। और्थोकोट टैबलेट की वज़े से होने वाले साइड इफेक्स को कुछ बातों का विशेश ध्यान रखकर कम किया जा सकता है। और्थोकोट टैबलेट की वज़े से हड्डिया कमजोर हो सकती है। इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाये रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्यय पदार्थों जैसे डूद, दही, सोयाबीन वपनीर आदी का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए. या आप कैल्शियम और विताविन दी के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं. इसके अलावा तच्चे फलों, सबजियों का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए. और हर रोज एक्सरसाइस करनी चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो प पुच सकते हैं.